यह आपका Sysmic Design Codes यह आपका एक topic है C310 में जो earthquake आपका topic है उसके earthquake designs और उसमें आपका unit number 4 है तो आपको Sysmic Design Code सिस्मिक या नहीं आपका earthquake होता है कि उसके बेजमेट का एक मतलब से डिफाइन किया जा सकता है earthquake से और डिजाइन कोड से या अगर आप किसी भी structure को डिजाइन करते हैं और वो सिस्मिक जोन में आता है तो वो उसके लिए कौन-कौन से मलब कोड्स इस्तिमाल करने चाहिए तो जैसे अगर हम बात करें कि जैसे फ्रांस अमेरिका जापान इन सब कंट्रीज बहुत सारी कंट्रीज जो की earthquake से एफेक्टिव रहती है तो इन कंट्रीज ने अपने theoretical और practical knowledge के थूँ कुछ कोड्स का निर्मान किया और इन कोड्स के इस्तिमाल करने से क्या होता है कि जब आप आप करते हैं किसी भी construction को डिजाइन करते हैं या जो आपका design of civil जागर कहें तो उसमें क्या करेंगे कि आप उन कोड्स का इस्तिमाल करेंगे तो आप जो भुकम से होने वाली शति उसको कम कर सकते खतम नहीं कर सकते लेगिन कुछ शति को कम किया सकता है तो इन मतब क्या हु पांच जोन है तो उनमें अलग-अलग जोन के लिए अलग-अलग कोड थो उसके अकोर्डिंग अपन लोग उनका इस्तिमाल करते हैं तो हर अलग-अलग अलग जोन के लिए आपको कोड डिफाइन किये गए तो भारत का अपना standard code है जिसका कि वह इस्तिमाल करता और इससे जो earthquake का इंपक्त है उसको कम किया जा सकता है तो भारत में पहला भुकंपिय कोड बनाया गया था वह आई-एस की फुल-फर्म है वह इंडियन स्टेंडर्ड है वह 1893 है जो 1962 में बनाया गया था फिर प्रकाशित हुआ था आज वी आई-एस यानि ब्यूरो आफ इंडियन स् पहली बर सबसे पहले 1962 में कोड बनाया गया था और उसके बाद में अब काफी सारे कोड से जिनका निर्मान किया गया और उसमें जैसे जैसे मतलब आपको कोई नया नौलेज मिलती है तो उसमें मॉडिफिकेशन भी किया जाते है तो फर्स अगर हम कोड की बात करें तो इस 1893 पार्ट वन 2002 था तो जैसे मैं आपको बताए 1962 में पहली बार बन गया था सिमिलर कोड है लिकिन ये इसका पांचा संशुर्दान है यानि पांच बर इसे रेक्टिफाई किया गया है अकॉर्डिंग तो जैसे जैसे इंप्रूमेंट की गई नौलेज आई या पिर किसी त यानि यह माबदंड यानि उसका जो इस्टेंडर्ड मेजर्मेंट कहेंगे या उसका नौर्मली उसका इस्टेंडर् क्राइटीरिया कहेंगे वो इसने बताया है फिर नेक्स्ट है आपका आइस 4326 जो 1993 में आया था इसमें भवन के अभिकल्पन के लिए भारतिय मानक कोड और यह सेकिंड संसोर्दन है यानि किस से पहले भी इसी कोड का पहले किसी एक दो साल पहले बनाया गया होगा यह इसका सेकिंड संसोर्दन है तो इसमें भवन के अभिकल्पन यानि जो आपन एक्ट्वल में करते हैं किसी भी बिल्डिंग की डिजाइन के लिए वो इसकी प्रैक्टिस की जाती है यानि आपको इस कोड को याद रखना है यह इंपॉर्टेंट कोड है आपके SST में भी अब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है कि आपको यह डिफरेंट डिफरेंट कोड पताए जा सकते हैं और इनकी अलग-अलग प्रैक्टिस ठीक है तो उसके अकॉर्डिंग आपको इन सब के नाम याद होने चाहिए फिर एक है IS-13827-1993 यह मिट्टी के भावनों की भुकम प्रतिरोधता संशोधित करने ही तो भारती मानक निर्देशन है तो यह मिट्टी के भावनों के लिए निम्न सामर्थी की चिनाई भावनों की भुकम प्रतिरोधता संशोधित करने ही तो मतलग यह इंडियान स्टेंडर्ड ने निर्देशन दिये तो यह जैसे यह मिट्टी के भावनों के लिए था यह निम्न सामर्थी की चिनाई वाले जो भावनों ते यानि लो लेवल वा सब्सक्राइब के लिए उसने अलग बताया है निम निसामट की चिनाई वाले मकानों के लिए अलग बताया है फिर अगर आइस 13920 यह भुकम्पी बल है तु प्रबलिक कंक्रीट संरचना की तन्यता विक्रती के लिए इंडियन स्टैंडर्ड ने कोड प्रैक्टिस किया है तो इसके बाद में आइस 13935 और यह 1913 में का यह भवन की मरमत वह भुकम्पी सामर्थ लाने है तु भी जैसे अगर मरमत करनी है यह हुकम्पी सामर्थ को बढ़ाना है तो इसके लिए इंडियन स्टैंडर्ड ने कुछ निर्देशन दिये तो इस तरीके से आपके यह 6 कोड है इसमें से यह इस 4, 3, 2, 6 जो की आपका बिल्डिंग डिजाइन के लिए इंडियन कोड ने प्रेक्टिस करता है और यह इसका सेकिंड संस्टोधन है यह इंपॉर्टेंट है इसके अलावा भी आपको यह याज रखने तो यह आपकी सिस्मिक डिजाइन वोर्स टॉपिक आपका कम्प्ली प्रेक्ट जाइन शेजिए्ट टॉब।